नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं Edward Thorndike से संबंधित 70 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है उन्हीं को लिया गया है। कुछ समय पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें बहुत सारे वैज्ञानिकों के प्रश्न आपको दिए थे, वो वन लाइनर थे। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव प्रश्न मिलेंगे आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ आपको वन लाइनर भी मिलेंगे, जितने भी मिलेंगे सभी के सभी इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है और अंत में हमें जरूर बताना है कि जो आज का वीडियो है वो आपको कैसा लगा। इस वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो आगे भी जो भी वैज्ञानिक होंगे सभी के वन बाय वन करके आपको वीडियो दे दी जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, जितने भी ग्रुप है आपके पास में शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जल्दी से आपको ये कर लेना है। शुरुआत करते हैं। शुरू करने से पहले हम आपको हर वीडियो में बताते हैं कि यदि आपको इनकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे ऐप्स टेट सक्सेस को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन प्रश्न मिलेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में। किसी प्रकार का चार्ज आपको वहां पर नहीं देना है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर लीजिएगा या फिर प्ले स्टोर पर जाकर टेट सक्सेस लिखेंगे तो भी आपके सामने ऐप्स आ जाएगी। तो शुरुआत करते हैं। थार्नडाइक का जन्म कब हुआ था? पहला प्रश्न पूछा गया है, थार्नडाइक का जन्म कब हुआ था? 31 अगस्त 1874 को, 20 मार्च 1904 को, 24 मई अठारह सौ चौरासी को या फिर 6 मई अठारह सौ छप्पन को। आपका राइट आंसर होगा 31 अगस्त अठारह सौ चौहत्तर को। याद रखिएगा, थार्नडाइक का जो जन्म हुआ था ये 31 अगस्त अठारह सौ चौहत्तर को हुआ था। 20 मार्च 1904 को किसका हुआ था? तो याद रखिएगा इस दिन स्किनर का जन्म हुआ था। 20 मार्च 1904 को स्किनर का जन्म हुआ था। 24 मई अठारह सौ चौरासी की बात करें तो इस दिन हल का जन्म हुआ था और 6 मई अठारह सौ छप्पन की बात करें तो इस दिन फ्रायड का जन्म हुआ था। किसका हुआ था? फ्रायड का। याद रखिएगा 31 अगस्त अठारह सौ चौहत्तर को थार्नडाइक का हुआ था, 20 मार्च 1904 को स्किनर का हुआ था और 24 मई अठारह सौ चौरासी को हल का हुआ था और 6 मई अठारह सौ छप्पन में फ्रायड का जन्म हुआ था। सभी के सभी इंपॉर्टेंट है, चारों के चारों वैज्ञानिक इंपॉर्टेंट है, तो आपको सन याद कर लेना है कि इनका जन्म कब हुआ था। अब बात करते हैं कि इनकी मृत्यु कब हुई थी। थार्नडाइक की मृत्यु कब हुई थी? 23 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को हुई थी, 9 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को हुई थी, 16 सितंबर 1980 को हुई थी या फिर 11 जून 1934 को हुई थी। तो याद रखिएगा जो थार्नडाइक की मृत्यु हुई थी यह 16 सितंबर 1980 को हुई थी। कब हुई थी? 16 सितंबर 1980 की। 23 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस की बात करें तो इस दिन किसकी मृत्यु हुई थी? तो फ्रायड की मृत्यु हुई थी। याद रखिएगा इस दिन फ्रायड की मृत्यु हुई थी। 9 अगस्त उन्नीस सौ उनचास की बात करें तो इस दिन पियाजे की मृत्यु हुई थी और 11 जून 1934 की बात करें तो इस दिन वाइगोत्स्की की मृत्यु हुई थी। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि इसकी कब मृत्यु हुई थी, चारों के चारों इंपॉर्टेंट हैं। आगे बढ़ते तीसरा प्रश्न है, थार्नडाइक निवासी थे। अब आपको बताना है कि ये कहाँ के निवासी थे? ऑस्ट्रिया के थे, स्विट्जरलैंड के थे, कनाडा के थे या फिर अमेरिका के थे। तो याद रखिएगा, वैसे तो सभी को पता होगा ये थार्नडाइक है ये अमेरिका के वैज्ञानिक थे। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ के जो वैज्ञानिक थे वो फ्रायड थे। स्विट्जरलैंड की बात करें तो आप सभी को पता होगा कि स्विट्जरलैंड के जो वैज्ञानिक थे वो पियाजे थे। और कनाडा कनाडा की हम बात करें तो यहाँ के जो वैज्ञानिक थे वो अल्बर्ट बंडूरा थे। याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया के फ्रायड थे, स्विट्जरलैंड के जीन पियाजे थे और कनाडा के अल्बर्ट बंडूरा वैज्ञानिक थे। याद रखिएगा सभी के सभी। और थार्नडाइक कहाँ के निवासी थे? अमेरिका के। डी वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए थार्नडाइक का सिद्धांत, देखिए थार्नडाइक का सिद्धांत कौन सा है? प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत आपने सभी ने सुना होगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है। साथ में बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत एग्जाम में पूछा जाता है कि बुद्धि का कौन सा सिद्धांत थार्नडाइक द्वारा दिया गया है, तो आपको पता होना चाहिए कि इन्होंने बहुकारक का सिद्धांत दिया था। एस आर सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत, ये सभी किसके द्वारा दिए गए हैं? थार्नडाइक के द्वारा दिए गए हैं। आपका राइट आंसर क्या होगा? इनमें से सभी। चलिए, इनके जो सिद्धांत हैं उनको और किन किन नामों से जाना जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखिएगा। थार्नडाइक के सिद्धांत को और किन किन नामों से जाना जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ अन्य नाम हैं और नौ को ही आपको याद करना है, क्योंकि जरूर नहीं प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया ये पूछा जाए। आपसे पूछा जा सकता है कि अभ्यास का सिद्धांत, अनुबंध का सिद्धांत और भी यहाँ पर जो सिद्धांत दिए गए हैं इनके अनुसार भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये किसके द्वारा दिए गए, तो आपको पता होना चाहिए कि जो थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत है इसे और किन किन नामों से जाना जाता है। प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, सिद्धांतवाद का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, सह संबंधवाद का सिद्धांत, अनुबंध सिद्धांत, अभ्यास का सिद्धांत, एसआर थ्योरी और आवृत्ति का सिद्धांत, इन सभी के नाम से जाना जाता है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, जो कि थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर कुछ समय बाद आपको ये जो पीडीएफ है ये आपको टेट सक्सेस के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी। छठा प्रश्न है आपका, सीखने के नियमों का प्रतिपादन किया है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, सीखने के नियमों का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? आप सभी को पता होगा थार्नडाइक के द्वारा किया गया है। कितने नियम बताए हैं? दो नियम, मुख्य नियम और गौण नियम। इसके बारे में आगे आपको जानकारी देंगे। प्रश्न सातवां ही आप देख लीजिए कि थार्नडाइक ने सीखने के कितने नियम बताए हैं। हाल ही मैंने आपको बताया था कितने नियम बताए हैं, दो नियम बताए हैं। पहला है मुख्य नियम और दूसरा है गौण नियम। मुख्य नियम के अंतर्गत तीन नियम बताए हैं और गौण नियम के अंतर्गत इन्होंने पांच नियम बताए हैं। उसके बारे में भी आपको आगे जानकारी दी जाएगी। देखिए आठवें प्रश्न में आप देख सकते हैं थार्नडाइक ने सीखने के कितने नियम बताए हैं? मुख्य नियम तीन बताए हैं। कौन कौन सा? तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। इंपॉर्टेंट है, तीनों को तीनों याद कर लीजिएगा। प्रश्न में कुछ इस प्रकार प्रश्न पूछा जाता है कि थार्नडाइक के जो सीखने के मुख्य नियम हैं उसके अंतर्गत कौन सा नियम नहीं आता है। तीन नियम आपको ये दे देंगे और एक नियम अलग से दे देंगे और आपको से पूछा जाएगा कि कौन सा नियम मुख्य नियम के अंतर्गत नहीं आता है। तो राइट आंसर आपको यदि पता होगा, यानी कि तीनों नियम आपको पता होगा, तो आप चौथे विकल्प पर क्लिक कर देंगे और कह सकते हैं कि वह नियम मुख्य नियम के अंतर्गत नहीं आता है, जो कि थार्नडाइक थार्नडाइक के द्वारा दिया गया। तो आपको ध्यान देना है, मुख्य नियम तीन प्रकार के होते हैं, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। नवा प्रश्न, जैसा कि मैंने आपको बताया था गौण नियम कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के। आपको यह भी ध्यान देना है कि मुख्य नियम के अंतर्गत कौन से नियम आते हैं और गौण नियम के अंतर्गत कौन से नियम आते हैं, क्योंकि प्रश्न किसी भी प्रकार से भी आपसे पूछा जा सकता है। पांच नियम कौन कौन से? गौण नियम, बहुप्रतिक्रिया का नियम, आत्मीकरण का नियम, मानसिक विन्यास का नियम, आंशिक क्रिया का नियम और साहचर्य परिवर्तन का नियम। ये पांच नियम किसके अंतर्गत आते हैं? गौण नियम के अंतर्गत आते हैं। प्रश्न में बहुत सारे प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं थार्नडाइक से संबंधित, जिसमें काफी सारा कन्फ्यूजन होता है। तो आपको ध्यान देना है हर प्रश्न पर कि मुख्य नियम कितने प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं, गौण नियम कितने प्रकार के होते हैं और कौन कौन से होते हैं, इन सभी के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए।
थार्नडाइक ने अपना प्रयोग किस जानवर पर किया था? चिंपाजी पर, कुत्ते पर, चूहे तथा बिल्ली पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। काफी इंपॉर्टेंट है। थार्नडाइक के बारे में पूछा गया है कि इन्होंने अपना जो प्रयोग है ये किस पर किया था, तो याद रखिएगा इन्होंने अपना प्रयोग चूहे तथा बिल्ली पर किया था। साथ में मृत मछली भी आता, तो ये भी इन्होंने मृत मछली पर भी थार्नडाइक ने अपना प्रयोग किया था। चूहे, बिल्ली तथा मृत मछली पर अपना प्रयोग थार्नडाइक द्वारा किया गया। चिंपाजी पर किसने किया था? तो याद रखिएगा कोहलर ने। कोहलर ने चिंपाजी पर प्रयोग किया था। कुत्ते की हम बात करें तो कुत्ते पर किसके द्वारा प्रयोग किया गया था? तो पावलाव के, पावलाव के द्वारा कुत्ते पर प्रयोग किया गया था। तो सभी के बारे में आपको पता होना चाहिए। आगे इन वैज्ञानिक के बारे में जब मैं बताऊंगा तो डिटेल में बताऊंगा। राइट आंसर आप जान लीजिए सी वाला होगा। चलिए, पशुओं पर प्रयोग करने वाले प्रथम मनोवैज्ञानिक, काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, आईएमपी प्रश्न याद कर लीजिएगा। पशुओं पर प्रयोग करने वाले प्रथम वैज्ञानिक कौन थे? तो आप सभी को पता होगा, या फिर नहीं हो तो जान लीजिए, थार्नडाइक हैं पशुओं पर प्रयोग करने वाले प्रथम मनोवैज्ञानिक। थार्नडाइक ने बुद्धि का कौन सा सिद्धांत दिया? थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, पूछा जाता है एग्जाम में थार्नडाइक ने बुद्धि का कौन सा सिद्धांत दिया? समूह कारक सिद्धांत, त्रिकारक सिद्धांत, एक तत्व का सिद्धांत या फिर बहुकारक सिद्धांत। तो ये बहुकारक का सिद्धांत दिया था, इसके बारे में आपको बता चुका हूं। यहाँ पर देखिए लिखा भी हुआ है कि समूह कारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? थर्स्टन के द्वारा दिया गया था। त्रिकारक के बारे में बात करें कि त्रिकारक सिद्धांत ये स्पीयरमैन के द्वारा दिया गया और एक तत्व का सिद्धांत ये अल्फ्रेड बीने के द्वारा दिया गया। यहाँ पर बुद्धि के सिद्धांत के बारे में बात करें कि थार्नडाइक ने कौन सा दिया, तो ये बहुकारक का सिद्धांत दिया। इंपॉर्टेंट है, चारों के चारों याद कर लीजिएगा। समूह कारक सिद्धांत थर्स्टन के द्वारा, त्रिकारक सिद्धांत स्पीयरमैन के द्वारा। साथ में द्विकारक के बारे में पूछे कि द्विकारक का सिद्धांत और त्रिकारक का सिद्धांत दोनों ही किसके द्वारा दिए गए हैं? स्पीयरमैन के द्वारा दिए गए हैं। एक तत्व का सिद्धांत अल्फ्रेड बीने के और बहुकारक का सिद्धांत थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है। तो फोर्थ वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही होगा। जब अध्यापक एक छात्र को सफलता का एहसास कराता है तो वहां उपयोग कर रहा होता है तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम या फिर मानसिक तत्परता के नियम का। एक जब अध्यापक एक छात्र को सफलता का एहसास कराता है तो वहां उपयोग कर रहा होता है, कौन से नियम का उपयोग कर रहा होता है? तो याद रखिएगा वो प्रभाव के नियम का उपयोग कर रहा होता है। चलिए अगला प्रश्न, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है। यहाँ पर देखिए प्राथमिक मूलभूत नियम के बारे में पूछा गया है, सीखने का कौन सा है? तत्परता, अभ्यास, प्रभाव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर प्राथमिक मूलभूत नियम के बारे में पूछा गया है, आपका राइट आंसर होगा तत्परता का नियम से। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। जब बच्चे एक अवधा सॉरी अवधारणा को सीखते हैं, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। यह विचार किसके द्वारा दिया गया था? जो विचार है ये किसके द्वारा दिया गया था? जीन पियाजे के, वाटसन के, वाइगोत्स्की के या फिर थार्नडाइक के? तो ये राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? थार्नडाइक। यहाँ पर जो विचार दिया गया था ये थार्नडाइक के द्वारा दिया गया था।
थार्नडाइक की पुस्तक है। यहाँ पर देखिए एक पुस्तक मैंने नहीं ली है, जितनी भी पुस्तक उन्होंने लिखी जो भी इंपॉर्टेंट है और कब लिखी गई है ये आपके सामने है। याद रखिएगा थार्नडाइक की जो पुस्तकें हैं उसमें पहली है एजुकेशन साइकोलॉजी, इंपॉर्टेंट है। एजुकेशन साइकोलॉजी के बारे में पूछा जाता है कि एजुकेशन साइकोलॉजी की जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई है, थार्नडाइक के द्वारा लिखी गई है। कब लिखी गई है, 1903 में। एनिमल इंटेलिजेंस पुस्तक भी इनके द्वारा लिखी गई है अठारह सौ अंठानवे में। The psychology of learning यह पुस्तक भी थार्नडाइक के द्वारा लिखी गई है 1914 में। The management of intelligence नामक पुस्तक भी थार्नडाइक के द्वारा लिखी गई, सन आप देख सकते हैं यहाँ पर। फंडामेंटल ऑफ लर्निंग यह पुस्तक भी थार्नडाइक के द्वारा लिखी गई है। और human nature and the social order ये पुस्तक भी थार्नडाइक के द्वारा लिखी गई है। तो छह पुस्तकों को आप ध्यान में रखना है, छह की छह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, थार्नडाइक के द्वारा लिखी गई है। चलिए, थार्नडाइक के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आपको यहाँ पर देखिए चार कथन दिए गए हैं जिस पर आपको विचार करना है और कूट में आंसर देना है कि सही आंसर आपका क्या होगा। अधिगम की प्रक्रिया में उद्दीपन अनुक्रिया होती है, बिल्कुल सही है। उद्दीपन अनुक्रिया में संबंध पर बल दिया जाता है, ये भी सही है। बालक बार बार प्रयास करके एवं त्रुटि द्वारा सीखता है, ये भी बिल्कुल सही, इंपॉर्टेंट है कि बालक जो है वो बार बार प्रयास करके एवं करके एवं त्रुटि द्वारा ही सीखता है। उद्दीपन अनुक्रिया में संबंध के कारण यह सिद्धांत संबंधवाद का सिद्धांत कहलाता है। जैसा कि मैंने बताया था कि जो त्रुटि का सिद्धांत है, प्रयास एवं त्रुटि का, उस सिद्धांत को और किस किस के नाम से जाना जाता है, तो वहां पर मैंने संबंधवाद का सिद्धांत भी आपको बताया था। तो कह सकते हैं पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, ये तीनों ही कथन सही है थार्नडाइक के प्रयास एवं त्रुटि से के सिद्धांत के संबंध में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सी वाले विकल्प में चारों विकल्प दिए हुए हैं, तो आपका जो तीसरा वाला विकल्प होगा वो एकदम सही होगा। चलिए, थार्नडाइक के अधिगम सिद्धांत के अनुसार अधिगम का आधार, यहाँ पर देखिए अधिगम का आधार क्या है, थार्नडाइक के अधिगम सिद्धांत के अनुसार उद्दीपन अनुक्रिया है, क्रिया प्रसूत है, अंतर्दृष्टि है या फिर आकृतिकरण है। थार्नडाइक के अधिगम सिद्धांत के अनुसार अधिगम का आधार आपको बताना है। राइट आंसर आपका होगा उद्दीपन अनुक्रिया। राइट आंसर आपका यहाँ पर पहला वाला होगा। चलिए अगला प्रश्न है, पुरस्कार एवं दंड का नियम कहलाता है। पुरस्कार एवं दंड का नियम कौन सा कहलाता है? मनोवृत्ति का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम या फिर प्रभाव का नियम। देखिए यहाँ पर आपको पता होगा कि ये जो नियम है किसके द्वारा दिए गए हैं, थार्नडाइक के द्वारा दिए गए। लेकिन पुरस्कार एवं दंड का नियम कौन सा कहलाता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर प्रभाव का नियम। पुरस्कार एवं दंड का जो नियम है ये प्रभाव का नियम कहलाता है। अगला प्रश्न, जिन प्रतिक्रियाओं को सीखने के उपरांत संतुष्टि प्राप्त होती है उसे सीख लिया जाता है या फिर उन्हें सीख लिया जाता है। यहाँ मनोवृत्ति का नियम है, अभ्यास का नियम है, तत्परता का नियम है या फिर प्रभाव का नियम है। जिन प्रतिक्रियाओं को सीखने के उपरांत संतुष्टि प्राप्त होती है उन्हें सीख लिया जाता है, यहाँ कौन सा नियम है? तो याद रखिएगा ये प्रभाव का नियम है। कौन सा नियम होगा? प्रभाव का नियम। डी वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न, सक्रिय अनुक्रिया अनुबंध जिस उद्दीपक अनुक्रिया संबंध पर आधारित है वह कौन सा नियम है? तत्परता का नियम है, समीप, समीपता का नियम है, प्रभाव का नियम है या फिर अभ्यास का नियम है। सक्रिय अनुक्रिया अनुबंध जिस उद्दीपक अनुक्रिया संबंध पर आधारित है वह कौन सा नियम है? आपका राइट आंसर होगा अभ्यास का नियम। फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। थार्नडाइक ने अधिगम सिद्धांत के अनुसार अधिगमकर्ता द्वारा दी गई अनुक्रिया जब रिक्त स्थान होगी तभी अधिगम होगा, नजदीक होगी तभी अधिगम होगा, सुखद होगी तभी अधिगम होगा, गतिशील होगी तभी अधिगम होगा या फिर त्रुटि होगी तभी अधिगम होगा। राइट आंसर आपका होगा सुखद। थार्नडाइक के अधिगम सिद्धांत के अनुसार अधिगमकर्ता द्वारा दी गई अनुक्रिया तब सुखद होगी तभी अधिगम होगा। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? बी वाला, कि जब सुखद होगी तभी अधिगम होगा। चलिए, थार्नडाइक के अनुसार सीखना संबंध स्थापित करना है। सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया के द्वारा होता है, प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन नहीं अधिगम है। सीखने की असफलताओं का कारण समझने की असफलता है। थार्नडाइक के अनुसार आपको बताना है। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर पहला वाला, सीखना संबंध स्थापित करना है थार्नडाइक के अनुसार। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। प्रयास एवं त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? प्रेरणा है, लक्ष्य है, वातावरण है या फिर अभ्यास है। प्रयास एवं त्रुटि से आप समझ सकते हैं सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा? अभ्यास होगा। प्रयास एवं त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण अभ्यास होगा। चलिए अगला प्रश्न है, प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का आलोचनात्मक कथन। यहाँ पर देखिए प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का आलोचनात्मक कथन आपको बताना है। चार विकल्प आपके सामने हैं, इनको अच्छे से पढ़ना है और आंसर देना है। डायरेक्ट मैं आंसर बताऊंगा। देखिए प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का आलोचनात्मक कथन पूछा गया है, तो आलोचनात्मक कथन होगा कि यह सिद्धांत बार बार अभ्यास द्वारा रटने की प्रवृत्ति की ओर संकेत करता है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ सिद्धांत बार बार अभ्यास तथा रटने की जो प्रवृत्ति की ओर संकेत करता है, ये आलोचनात्मक कथन है। प्रयास एवं त्रुटि का जो आलोचनात्मक कथन होगा वो बी वाला होगा। चलिए, सफल होने से बढ़कर कोई सफलता नहीं है, यह कथन थार्नडाइक के किस नियम से संबंधित है? मनोवृत्ति का नियम है, आंशिक क्रिया का नियम है, तत्परता का नियम है या फिर प्रभाव का नियम है। काफी इंपोर्टेंट है यह कथन थार्नडाइक के किस नियम से संबंधित है, तो याद रखिएगा सफल होने से बढ़कर कोई सफलता नहीं है, यह कथन थार्नडाइक के प्रभाव के नियम से संबंधित है। यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा। धीमी गति से सीखने वाले बालकों के अध्यापन के लिए अधिक उपयोगी सिद्धांत कौन सा है? थार्नडाइक का सिद्धांत है, हल का सिद्धांत है, थर्स्टन का सिद्धांत है या फिर कोहलर का सिद्धांत है। धीमी गति से सीखने वाले बालकों के अध्यापन के लिए अधिक उपयोगी सिद्धांत के बारे में पूछा गया है। आपका राइट आंसर होगा थार्नडाइक का सिद्धांत। यहाँ पर पहला वाला जो विकल्प होगा वो आपका सही होगा। अगला प्रश्न, एक बालक को लाल गुलाब का कांटा चुभ गया जिससे उसे काफी दर्द हुआ। आगे चलकर वहां लाल कपड़े या लाल किसी भी चीज को देखकर डरने लगता है। यहाँ उदाहरण है, यहाँ जो उदाहरण है ये किसका है? उद्दीपन सामान्यकरण का है, अनुक्रिया सामान्यकरण का है, उद्दीपन एवं अनुक्रिया सामान्यकरण का है, या फिर ना उद्दीपक सामान्यकरण का है और ना ही अनुक्रिया सामान्यकरण का है। यहाँ उदाहरण किसका है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो उदाहरण दिया गया है ये उद्दीपक सामान्यकरण का उदाहरण है। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अधिगम का मुख्य नियम है, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि आपको पता होना चाहिए कि मुख्य नियम कौन-कौन से होते हैं। मैंने मुख्य नियम आपको तीन बताए थे और गौण नियम आपको पांच बताए थे। यदि आपने वहां पर ध्यान दिया होगा, राइट आंसर आपके सामने। तीन नियम मैंने आपको मुख्य नियम बताए थे अधिगम के, उसमें तत्परता का नियम भी था और यही नियम मुख्य नियम है। बाकी मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम और बहुप्रतिक्रिया का नियम, जो तीनों नियम है ये किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये गौण नियम के अंतर्गत आते हैं। चलिए, थार्नडाइक का कौन सा नियम उपयोग और अनुपयोग का नियम कहलाता है? उपयोग और अनुपयोग का नियम कौन सा कहलाता है थार्नडाइक का? मनोवृत्ति का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम या फिर प्रभाव का नियम। आपका राइट आंसर होगा तत्परता का नियम। याद रखिएगा, वह नियम उपयोग और अनुपयोग नियम कहलाता है, वह नियम कौन सा है? तो वो तत्परता का नियम है। थार्नडाइक ने अधिगम सिद्धांत का शैक्षणिक महत्व किसमें है? खेलकूद प्रतियोगिता में है, कला शिक्षण में है, आदत निर्माण की प्रक्रिया में है या फिर अभ्यास और पुनरावृत्ति में है। थार्नडाइक के अधिगम सिद्धांत का शैक्षणिक महत्व किसमें है ये आपको बताना है। तो ये होगा आपका अभ्यास और पुनरावृत्ति में। डी वाला विकल्प आपका सही होगा। थार्नडाइक के प्रयोग में बिल्ली की भूख ने किसका कार्य किया है? आपको पता होगा कि जो थार्नडाइक ने अपना प्रयोग किया था बिल्ली पर किया था, भूखी बिल्ली पर किया था। तो यहाँ पर आपको बताना है थार्नडाइक ने प्रयोग में बिल्ली की भूख में किसका कार्य किया है? प्रेरणा का किया है, लक्ष्य का किया है, सफलता का किया है या फिर चालक का किया है। तो यहाँ पर किसका कार्य किया है भूखी बिल्ली ने? तो याद रखिएगा चालक का कार्य किया है। फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न, तत्परता का नियम सूचक है, कार्य प्रवृत्ति का है, मूल प्रवृत्ति का है, अभ्यास प्रवृत्ति का है या फिर त्रुटि प्रवृत्ति का है। तत्परता का नियम सूचक है किसका है? तो याद रखिएगा ये कार्य प्रवृत्ति का सूचक है तत्परता का नियम। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अधिगम के बंद सिद्धांत के प्रवर्तक है। देखिए शुरू में आपको बता चुका हूं कि थार्नडाइक का जो सिद्धांत है उसको और किन किन नामों से जाना जाता है। यदि आपने वो ध्यान दिया होगा तो आंसर आपके सामने होगा थार्नडाइक। अधिगम के बंद सिद्धांत के प्रवर्तक कौन होंगे? थार्नडाइक होंगे। थार्नडाइक का सिद्धांत इनमें से किस वर्ग के तहत सूचीबद्ध किया जाता है? व्यवहारिकता का सिद्धांत, ज्ञानात्मक सिद्धांत, मनोविश्लेषण सिद्धांत या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आपका होगा व्यवहारिकता का सिद्धांत। इंपॉर्टेंट है, थार्नडाइक का सिद्धांत व्यवहारिकता के सिद्धांत वर्ग के तहत सूचीबद्ध किया जाता है। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। थार्नडाइक के अनुसार बुद्धि का प्रकार नहीं है, मूर्त, अमूर्त, सामाजिक या फिर जैविक बुद्धि। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, थार्नडाइक के अनुसार जो बुद्धि का प्रकार नहीं होगा वो जैविक बुद्धि नहीं होगा। फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा।
संयोजनवाद का सिद्धांत किसने दिया है? संयोजनवाद का सिद्धांत पावलोव, हल, स्किनर या फिर थार्नडाइक। राइट आंसर आपके सामने होगा थार्नडाइक। संयोजनवाद का जो सिद्धांत दिया है ये थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है। थार्नडाइक ने बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत की तुलना किससे की है? थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है, तो वो थार्नडाइक होंगे। यहाँ पर आपको बताना है कि सिद्धांत की तुलना किससे की है, बालू के ढेर से की है, टीले के ढेर से की है, मिट्टी के ढेर से की है, या फिर इनमें से कोई नहीं। याद रखिएगा, इंपोर्टेंट है। थार्नडाइक के बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत की जो तुलना की है ये बालू के ढेर से की है। किससे की है? बालू के ढेर से की है। मनोवृत्ति का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? स्किनर, हल, थार्नडाइक या फिर फ्रायड। तो मनोवृत्ति का सिद्धांत जो दिया है ये थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है। जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। यह विचार दिया, यहाँ पर जो विचार दिया गया है, यहाँ कथन है, किसके द्वारा दिया गया है? स्किनर, हल, थार्नडाइक या फिर फ्रायड। राइट आंसर आपका क्या होगा? यहाँ पर जो विचार दिया गया है ये थार्नडाइक, थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है। अगला प्रश्न, बहुप्रतिक्रिया का नियम। बहुप्रतिक्रिया का नियम किसके द्वारा दिया गया है? थार्नडाइक, हल, फ्रायड या फिर पावलोव। सही आंसर आपको सभी को पता होगा थार्नडाइक। बहुप्रतिक्रिया का जो नियम दिया है ये थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है। अगला प्रश्न, थार्नडाइक के बहुकारक सिद्धांत को और किस नाम से जाना जाता है? बहुकारक का सिद्धांत थार्नडाइक के द्वारा दिया गया है, लेकिन जो सिद्धांत दिया है इसे और किस नाम से जाना जाता है? बालू का सिद्धांत, परमाणुवादी सिद्धांत, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, बालू का सिद्धांत और परमाणुवादी सिद्धांत, इन दोनों के नाम से जो थार्नडाइक के द्वारा बहुकारक सिद्धांत दिया गया है इसको जाना जाता है इस इन नाम से भी। तो याद रखिएगा, राइट आंसर आपका यहाँ पर दोनों होगा। चलिए, आत्मीकरण का नियम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? सिगमंड फ्रायड, बंडूरा, थार्नडाइक या फिर हल। यहाँ पर देखिए, मैं थार्नडाइक से संबंधित आपसे प्रश्न, आपको प्रश्न दे रहा हूँ तो आपको ये प्रश्न सरल लग रहे होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। एग्जाम में यहाँ पर इस प्रकार से प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। कोई सा भी प्रश्न कहीं पर भी रख देंगे, वहाँ पर आपको कठिनाई होगी, लेकिन यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि इसका भी आंसर थार्नडाइक होगा, इसका भी आंसर थार्नडाइक होगा, लेकिन आपको प्रश्न और चारों विकल्पों को ध्यान से सुनना है, ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि किसी भी प्रकार से कहीं भी प्रश्न पूछा जा सकता है। लेकिन यहाँ पर सारे आंसर, जितने भी नियम होंगे, जितने भी प्रश्न होंगे, यदि वहां पर चार विकल्प दिए हुए, चार वैज्ञानिक दिए होंगे, राइट आंसर आपका थार्नडाइक होगा। आपको यहाँ पर हवाई में आंसर नहीं देना है, आपको हर प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है और आंसर अपने माइंड में सेट कर लेना है। आत्मीकरण के नियम के बारे में पूछा गया है, राइट आंसर आपका यहाँ पर भी थार्नडाइक होगा। अगला प्रश्न, किस मनोवैज्ञानिक का मानना है कि कठिनाई का स्तर बढ़ाने के साथ बुद्धि का स्तर भी बढ़ता है और कठिनाई का कम स्तर करने के साथ बुद्धि का स्तर भी कम होता है? कोहलर, स्किनर, पावलोव या फिर थार्नडाइक। यहाँ पर भी आपका राइट आंसर क्या होगा? थार्नडाइक। दिया गया जो कथन है ये किसका मानना है या फिर किसके द्वारा दिया गया कथन है? थार्नडाइक के द्वारा दिया कथन है या फिर इनका ये मानना है।
अगला प्रश्न, मनोवैज्ञानिक थार्नडाइक ने व्यक्ति को किस आधार पर बांटा है? प्रभुतापूर्ण व अधीनस्थपूर्ण आधार पर, चिंतन व कल्पना शक्ति के आधार पर, कठोर हृदय व कोमल हृदय के आधार पर, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। काफी इंपोर्टेंट है। थार्नडाइक ने व्यक्ति को किस आधार पर बांटा है? याद रखिएगा, चिंतन व कल्पना शक्ति के आधार पर बांटा है थार्नडाइक ने व्यक्ति को। इंपोर्टेंट है, चिंतन व कल्पना शक्ति के आधार पर थार्नडाइक ने व्यक्ति को बांटा है। याद रखिएगा, बी वाला विकल्प आपका सही होगा। सत्य तथ्य के दृष्टिकोण से उत्तम प्रतिक्रियाओं की शक्ति ही बुद्धि है, यहाँ किसकी परिभाषा है? स्किनर की है, हल की है, थार्नडाइक की है या फिर फ्रायड की है? राइट आंसर आपका होगा थार्नडाइक। यहाँ जो परिभाषा दी गई है ये थार्नडाइक के द्वारा दी गई है कि सत्य तथ्य के दृष्टिकोण से उत्तम प्रतिक्रियाओं की शक्ति ही बुद्धि है। टंकन कार्य या कंप्यूटर पर यदि निरंतर अभ्यास नहीं करते हैं तो भूल जाते हैं, यह सिद्धांत के अनुसार है। इंपोर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। थार्नडाइक के सिद्धांत के अनुसार, हल के सिद्धांत के अनुसार, थर्स्टन के सिद्धांत के अनुसार या फिर कोहलर के सिद्धांत के अनुसार। राइट आंसर आपका होगा थार्नडाइक के सिद्धांत के अनुसार। टंकन कार्य या कंप्यूटर पर यदि निरंतर अभ्यास नहीं करते हैं तो भूल जाते हैं। यहाँ जो सिद्धांत है ये किसके अनुसार है, कौन से सिद्धांत के अनुसार है? तो थार्नडाइक के सिद्धांत के अनुसार है। अगला प्रश्न, जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है तब वह जल्दी व प्रभावशाली तरीके से सीखता है। यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया है पावलोव द्वारा, हल द्वारा, स्किनर द्वारा या फिर थार्नडाइक के द्वारा। तो यहाँ पर जो दिया गया सिद्धांत है ये थार्नडाइक के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। डी वाला विकल्प आपका सही होगा। अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रेरणा है, इंपोर्टेंट है। अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रेरणा कौन है? स्किनर, हल, थार्नडाइक या फिर फ्रायड। यहाँ पर भी आपका राइट आंसर क्या होगा? थार्नडाइक। अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के जो प्रेरणा होंगे वो थार्नडाइक होंगे। कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? मनोवृत्ति का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम या फिर प्रभाव का नियम। राइट आंसर आपका होगा तत्परता का नियम। याद रखिएगा, कक्षा शिक्षण में पाठ्य प्रस्तावना सोपान सीखने के तत्परता के नियम पर आधारित है। सत्य तथा तथ्यों के दृष्टिकोण से उत्तम प्रतिक्रियाओं की शक्ति ही बुद्धि है, इसके बारे में आपको बता चुका हूं। यहाँ कथन किसका होगा? तो यहाँ कथन थार्नडाइक का होगा। धीमी गति से सीखने वाले बालकों के अध्यापन के लिए अधिक उपयोगी सिद्धांत कौन सा है? थार्नडाइक का सिद्धांत, हल का सिद्धांत, थर्स्टन का सिद्धांत या फिर कोहलर का सिद्धांत। राइट आंसर आपका होगा थार्नडाइक का सिद्धांत। धीमी गति से सीखने वाले बालकों के अध्यापन के लिए जो अधिगम उपयोगी सिद्धांत होगा, सॉरी अधिक उपयोगी सिद्धांत होगा, वो थार्नडाइक का सिद्धांत होगा। किस मनोवैज्ञानिक को पशु मनोविज्ञान का पितामह माना जाता है? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखिएगा ये किसको माना जाता है? थार्नडाइक को। थार्नडाइक को पशु मनोवैज्ञानिक का पितामह माना जाता है।
किसी क्रिया को बार बार दोहराने से उसका संबंध दृढ़ हो जाता है। थार्नडाइक के ये किस नियम पर आधारित है? मनोवृत्ति का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम या फिर प्रभाव का नियम। आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा कौन से नियम के अंतर्गत आता है? तो ये अभ्यास के नियम के अंतर्गत आता है। किसी क्रिया को बार बार दोहराने से उसका संबंध दृढ़ हो जाता है, थार्नडाइक के ये अभ्यास के नियम पर आधारित है। चलिए यहाँ पर एक प्रश्न मैं आपको क्यूज के तौर पर दे रहा हूँ कि इसमें कौन सा जो गौण नियम है, गौण नियम कौन सा है? इसमें देखिए आपको चारों विकल्प हैं। प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि थार्नडाइक का इन चारों विकल्पों में से गौण नियम के अंतर्गत कौन सा नियम आता है, यह कमेंट्स के माध्यम से बताना है। प्रश्न को एक बार फिर सुन लेना है, थार्नडाइक का गौण नियम कौन सा है? इन चारों विकल्पों में से आपको गौण नियम बताना है और कमेंट्स के माध्यम से चौवन के सामने ए, बी, सी या फिर डी विकल्प सही होगा, ये आपको बताना है कौन सा सही होगा। गौण नियम आपको वहां पर बताना है कौन सा होगा। प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक कहा जाता है, किसको कहा जाता है? थार्नडाइक को, हल को, फ्रायड को या फिर पावलोव को। तो प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक के बारे में पूछा गया है, राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर थार्नडाइक। अब आपको यहाँ पर देखिए वन लाइनर क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इनको भी आपको ध्यान में रखना है। थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किस विषय के शिक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ है? इंपॉर्टेंट है। थार्नडाइक का प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत किस विषय के शिक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ है? तो वो है गणित और विज्ञान। प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत किस पर बल देता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये करके सीखने के सिद्धांत पर बल देता है प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत। थार्नडाइक ने अपनी पुस्तक शिक्षा मनोविज्ञान में किस सिद्धांत का वर्णन किया है? इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, जो शिक्षा मनोविज्ञान की इनकी पुस्तक है उसमें इन्होंने कौन से सिद्धांत का वर्णन किया है? तो उन्होंने उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत का वर्णन किया है। अच्छा, जो भूखी बिल्ली थी, जिस बॉक्स में भूखी बिल्ली को रखा गया था, बंद किया गया था, उस बॉक्स को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, तो उस बॉक्स को क्या कहते हैं? फजल बॉक्स कहा जाता है। भूखी बिल्ली को जिस बॉक्स में बंद किया गया था उस बॉक्स का नाम क्या है? फजल बॉक्स है। थार्नडाइक का सिद्धांत किसके अंतर्गत आता है? तो यह संबंधवाद के अंतर्गत आता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, थार्नडाइक का जो सिद्धांत है यह संबंधवाद के अंतर्गत आता है। अधिगम अंतरण का थार्नडाइक सिद्धांत कहा जाता है। अनुरूप तत्वों का सिद्धांत इंपॉर्टेंट है, सभी के सभी ध्यान दीजिएगा। अधिगम अंतरण का थार्नडाइक सिद्धांत ये अनुरूप तत्वों का सिद्धांत कहा जाता है। थार्नडाइक के किस सिद्धांत में सीखने से सीखने की क्रिया सरल, सरल हो जाती है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। थार्नडाइक के सिद्धांत में सीखने से सीखने की क्रिया सरल हो जाती है, तो वो है प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत। आर आर एवं आर एस संबंध दोनों विद्यमान है, कह सकते हैं कि ये दोनों किस सिद्धांत में विद्यमान है, इंपोर्टेंट है, तो वह है थार्नडाइक के सिद्धांत में। आर आर एवं आर एस संबंध दोनों ये थार्नडाइक के सिद्धांत में विद्यमान है। संबंधवाद के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, इसके बारे में आपको बता चुका हूं, किन किन नामों से जाना जाता है थार्नडाइक का सिद्धांत, उसमें संबंधवाद के सिद्धांत के बारे में भी मैंने जिक्र किया था और ये किसके द्वारा दिया गया है, थार्नडाइक के द्वारा ही दिया गया है।
मंदबुद्धि बालकों के लिए उपयोगी सिद्धांत कौन सा है? तो वह थार्नडाइक का सिद्धांत। एग्जाम में पूछे कि मंदबुद्धि बालकों के लिए उपयोगी सिद्धांत कौन सा होगा, तो वो थार्नडाइक का सिद्धांत होगा। एस आर थ्योरी के जन्मदाता कौन है? इसके बारे में आपको बता चुका हूं कौन है, थार्नडाइक। एस आर थ्योरी के जन्मदाता थार्नडाइक को माना जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान के जनक इंपोर्टेंट हैं, इसके बारे में आप सभी को पता होगा वैसे तो कि शिक्षा मनोविज्ञान का जनक किसे माना जाता है, तो यह थार्नडाइक को माना जाता है। आवृत्ति का सिद्धांत, आवृत्ति का सिद्धांत ये किसके द्वारा दिया गया है? तो ये भी थार्नडाइक के द्वारा ही दिया गया है। अंतिम प्रश्न, जैसा कि मैंने आपको बताया था टोटल 70 प्रश्न आपको मिलेंगे। आप घोड़े को पानी तक ले जाते हैं, ले जा सकते हैं पर उसे पानी पीने को मजबूर नहीं कर सकते। यह कहावत एक उदाहरण है। किसका उदाहरण है ये? तो सीखने की बुद्धि का। आप घोड़े को पानी तक तो ले जा सकते हैं पर उसे पानी पीने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। यह जो कहावत है ये किसका उदाहरण है? तो ये सीखने की बुद्धि का उदाहरण है। तो आप यहाँ तक आ ही गए होंगे, जैसा कि जो वीडियो ये यहाँ तक देख रहा होगा। यदि आपने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आपको वीडियो को लाइक करना है, और अब वीडियो समाप्त हो चुका है तो आपको इसको सभी ग्रुप में शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है यदि आपको ऐसा ही इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए। तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं कि आगे आपको कौन से वैज्ञानिक पर वीडियो चाहिए, तो ये भी आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। जल्दी ही हम इस वैज्ञानिक के जो इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं उनको लेकर आपके सामने प्रस्तुत हो जाएंगे। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।